आजसू पार्टी के अलावा कोई नहीं जीत सकता यहाँ रामगढ़ विधानसभा से।
में सुनीता चौधरी जीती तो पंद्रह महीने का कार्यकाल में वो जो काम किया ना, वो सुनीत वो ममता देवी नहीं कर पाई है। जब आदमी चला पब्लिक जब मुश्किल में रहेगा उसका सहायता कौन करेगा? काहे वोट किया आपको? तो ये तो चोरों का सरकार है ये सब। वो hemant soren अपना समाज, जो अपना समाज के लोगों को, जो अपने आदिवासी का जो समस्या को दूर नहीं कर सकते, तो झारखंड के लोगों को क्या दूर करेगा समस्याओं का।
हर महिला को लोग को भी कहना है कि इस बार सुनीता चौधरी को ही वोट डालें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं GN BHARAT और GN BHARAT की चुनावी यात्रा जो है रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र में पहुंच चुकी है। और रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र की जो स्थिति हम आ, हम आपको बता दें कि दो महिलाओं के बीच जो है कड़ी टक्कर यहाँ देखी जा रही है। आ, हम आपको बता दें कि आ, आजसू पार्टी से सुनीता चौधरी और कांग्रेस से जो है ममता देवी चुनावी टक्कर में है। तो किसकी जीत होगी और किसकी हार होगी ये तो बात बताएंगे ही जनता। जी, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम मधुसूदन राम साहू है। मैं भूतपूर्व सैनिक हूँ, एयरफोर्स से रिटायरमेंट।
हाँ,
हाँ, क्या तो पूछना चाहते हैं बोलिए।
क्या लगता है कि यहाँ पर जो है चुनावी समीकरण क्या देखते हैं?
चुनाव समीकरण में तो हमको लगता है जैसा जिस तरह से काम सुनीता चौधरी और उनका हस्बैंड किए हैं, किसी पब्लिक का कोई भी सुख दुख में कभी भी बोलने से आज तक इनकार नहीं किया, बराबर जाते हैं, सबको हेल्प करते हैं, इसलिए उनका भी माहौल हमको बहुत अच्छा लग रहा है।
हाँ, माहौल इनका सही लग रहा है,
हाँ, बहुत सही लग रहा है हमको।
ममता देवी का नहीं?
हमको ममता देवी नहीं, हम ममता देवी अभी तक चेहरा नहीं देखे हम।
ममता देवी का चेहरा ही नहीं देखे हैं?
<laughs> आज तक नहीं देखे, उनसे कोई मतलब ही नहीं है।
अरे बाप रे। अच्छा, आप आप क्या कहेंगे भैया, क्या लगता है यहाँ का चुनावी माहौल क्या है?
जब भी आते हैं बोलो भाई बोलो।
जो चीज़ है हमको सुनीता चौधरी ठहुना धर के माथा पटका है उ उला हम लोग काम किए हैं उसको हम लोग का थोड़ा सा अधिकार चाहिए और देना।
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म। मतलब उनको ही देखना चाहते हैं ना?
हाँ।
अच्छा, तो ये पब्लिक का मूड है और ये जो है सुनीता चौधरी के पक्ष में ये बातें कहते नजर आ रहे हैं। और आपका क्या नाम हुआ भैया?
मेरा विश्वनाथ।
हाँ विश्वनाथ जी, क्या कहेंगे, किस तरह का चुनावी माहौल यहाँ पर देख रहे हैं रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र में?
अभी तो बहुत अच्छा चल रहा है।
किनके पक्ष में चल रहा है, कैसा लग रहा है?
सब अभी तक तो सब चीज़ बढ़िया हो रहा है आजसू पार्टी की तरफ से। अब देखते हैं रिजल्ट क्या आएगा। हम लोग को तो जितना बेहतर करना है।
मतलब आजसू पार्टी ही यहाँ पर है मजबूत, और ये जो कांग्रेस
हाँ। वो अब अब उनका बात है, वो उतना पता नहीं, लेकिन हमको जहाँ तक पता है कि हम लोग ही लीड करने वाले हैं।
हम्म पूरा एकदम मजबूत, आप क्या कहेंगे?
पूरा पूरा मजबूत।
आजसू पार्टी के अलावा कोई नहीं जीत सकता यहाँ रामगढ़ विधानसभा से।
बाप रे, इतना बड़ा जीत का दावा कर रहे हैं आप?
हाँ, आजसू पार्टी के हम लोग साथ हैं।
हाँ,
आजसू पार्टी जितना काम किया है रामगढ़ में कोई पार्टी नहीं कर सकता है।
क्या बात कर रहे हैं, और भी पार्टी भी तो है।
नहीं नहीं, आजसू पार्टी ही सारा काम कर सकता है, आजसू पार्टी ही जीतेगा इस बार, पूरा भारी उम्मीदवार के साथ, भारी मत के साथ, भारी मतों के साथ।
भारी मतों के साथ। हाँ,
जी।
तो क्या लगता है कि ये आजसू पार्टी का जो जीत का आप लोग दम भर रहे हैं, आजसू पार्टी को ही देखना चाहते हैं, तो आजसू पार्टी अगर नहीं जीतती है यहाँ से, अगर जीत जाती है ठीक है, नहीं जीतती है तब क्या?
हाँ हाँ, देखना चाहते हैं। यहाँ का जनता से पूरा भरोसा है और हम लोग आजसू पार्टी को हम लोग पूरा जहाँ तक प्रचार है, जहाँ तक हम लोग काम कर रहे हैं, हम पूरा उम्मीद है कि आजसू पार्टी ही जीतेगी।
पूरा भरोसा है।
हर बार की बात इस बार भी आजसू पार्टी ही जीतेगी।
देखिए, आजसू पार्टी का जनाधार है, आजसू पार्टी का दमखम यहाँ पर दिख रहा है और रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र की जो जनता है यहाँ पर हम अलग-अलग राय ले रहे हैं और लोगों से ये जानने की ये कोशिश कर रहे हैं कि ये रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र में जो दो महिलाओं के बीच जो चुनावी टक्कर है, वो चुनावी टक्कर में कितनी आ, वो पास साबित होती है तो देखने वाली बात होगी। लेकिन यहाँ जो कांग्रेस प्रत्याशी जो है ममता देवी है और आजसू प्रत्याशी सुनीता चौधरी जो है ये चुनावी मैदान में है और दो महिलाओं के बीच एक चुनावी टक्कर जो है कहीं ना कहीं रंग लाएगी, ये तो देखने वाली बात होगी।
कहना क्या चाहेंगे और रहा बात यही jmm की सरकार का, तो ये तो चोरों का सरकार है, ये सब ये सही नहीं है जो ये सब काम कर रहा है। एक हम कुछ दिन पहले जो एक आप यही चैनल के माध्यम से कुछ देख रहे थे, जैसे कि एक राजधर्मा चैनल है जो अर्चना तिवारी उसका रिपोर्टिंग करती है ज़्यादातर। हम देखिए अभी तक पूरा झारखंड आज तक कभी तो घूमे नहीं है, पूरा गली गली जो होता है ये सब पूरा गांव गांव तो आज तक हम कभी गए नहीं, लेकिन जो भी देखे हैं जो भी समझे हैं उस हिसाब से हमको नहीं लगता है कि वो कुछ काम किया है। मतलब भूख से तड़प रहा है, कोई लाइन से तो लाइन नहीं है किसी के घर में, किसी के घर पानी नहीं है, उस हिसाब से तड़प रहा है। अब उसके लिए क्या वोट करेगा मुख्यमंत्री को बताइए, क्या वोट करेगा उसको jmm को? आज इंसान यहाँ का पब्लिक समझ नहीं पा रहा है कि इधर उधर कोई करता है जे बी के से जे एल के एम कोई करता है jmm कोई कांग्रेस। अरे यार तुम अपना वोट अपना सुरक्षित रहो। कभी आने वाला दिन में ऐसा भी था, चितरपुर हम लोग का यहाँ पे एक बाजार टाट था, बाजार में लगता था, उसके माध्यम से यहाँ पे बाजार में लेडीज़ लोग जाती थी सब्जी बेचने, सब्जी खरीदने, वो सुरक्षित नहीं होती थी, शाम हो जाता था तो डर से आती थी कि हमको वहाँ पे कुछ हो ना जाए। आज आजसू का यहाँ पे होने के बाद आज आदमी सेफ महसूस करता है और सेफ तरीके से जाता है तो नौ बजे तक भी घर आता है तो किसी को कोई दिक्कत नहीं होता।
तो झारखंड मुक्ति मोर्चा से इतना नाराजगी क्यों है आपको?
नारा नाराज़गी कोई हमको कुछ नहीं है, वो हम उससे कोई मेरा पर्सनली दुश्मनी नहीं है कि हम उसके इसलिए उसके वजह से हम बोल रहे हैं।
हाँ?
बहुत ऐसा चीज़ है, हम ऐसा नहीं बोल रहे कि देखिए आज मेरा घर में हम अपना कमाते हैं तो अपना खाते हैं, ठीक है, हम किसी को मांगने नहीं जाते हैं। फिर भी मेरा कहना है कि रोड में अगर हम निकले, अगर रोड में किसी भी तरह का मेरे साथ अगर कोई भी हादसा हो जाए तो उसके लिए वो लेवल का आदमी होना चाहिए जो मेरा सपोर्ट में खड़ा रहे। आज तक कभी उसके लिए अगर कोई किसी का हमको समर्थन मिला है तो वो सिर्फ आजसू पार्टी की तरफ से हमको समर्थन मिला और कोई भी पार्टी नहीं। और यहाँ पे रा, रामगढ़ ज़िला में आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई भी पार्टी कोई आ करके अपने गांव मोहल्ले में यहाँ पे आके पूछे कि किसी का क्या समस्या नहीं है। वो कार्यकर्ता आता है, किसी को जो उसका भी उसके नीचे भी कोई चमचा होता है तो उसको दो हज़ार पाँच हज़ार रुपये दे करके फिर हम लोग की बातों को दबा दिया जाता है। बस यही कहूँगा।
तो रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र में हम मौजूद है और कहीं ना कहीं यहाँ पर जो समीकरण जो है, चुनावी समीकरण ये बनता हुआ दिख रहा है कि आजसू पार्टी को जो है यहाँ पर देखना चाहते हैं। कुछ युवा हमारे साथ है। जी बताइए, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है शुभम चंद्र पोद्दार।
अच्छा पोदार जी, क्या कहेंगे, अठारह साल हो गया ना,
जी हाँ अठारह साल हो गया।
वोट दीजिएगा ना?
हाँ वोट देना है।
क्या लगता है कि यहाँ पर किस पार्टी को आप पसंद करते हैं, आजसू या तो कांग्रेस?
आजसू आजसू पार्टी को हम समर्थन करते हैं।
अरे क्या कांग्रेस भी तो बहुत मजबूत है।
नहीं हमें तो आजसू बहुत काम किया हुआ है बहुत पहले से ही हम लोग जानते हैं। आजसू और बीजेपी में गठबंधन किया हुआ है।
हाँ
हाँ इसके वजह से हम लोग बहुत काम किए हुए हैं और करते आ रहे हैं और सहयोग भी किए हैं।
अच्छा, एक बात बताइए कि आजसू पार्टी जो आप देखना चाह रहे हैं तो आजसू पार्टी में कुछ क्या कुछ नया दिखता है?
नया शुरू से करते आ रहे हैं। बहुत तरह के यहाँ सड़क वगैरह बनाए हुए हैं। इधर चितरपुर प्रखंड में बहुत सारा काम किए हैं। हर जगह में काम करते आ रहे हैं।
अच्छा, हर क्षेत्र में काम कर रहे हैं।
जी हाँ हर क्षेत्र में काम हो रहे हैं। हर काम होते हुए आ रहा।
क्या लगता है कि सुनीता चौधरी जो है यहाँ के क्षेत्र की जनता को खुश कर पाई इन पाँच सालों में?
जी बिल्कुल खुश किए पाँच सालों में।
हम्म
बहुत काम भी किया है। हर महिला को लोग को भी कहना है कि इस बार सुनीता चौधरी को ही वोट डालें।
सुनीता चौधरी को वोट डालें, ऐसा लगता है।
जी।
एक बात बताइए कि यहाँ पर क्या चुनावी समीकरण दिख रहा है, किसके पक्ष में जो है यहाँ की जनता, यानी आप भी जनता हैं, ठीक है ना, क्या कहेंगे यहाँ पर क्या लहर दिख रहा है?
देखिए लहर तो हमा हमारा ही है, आजसू का ही है, आजसू पार्टी का ही है।
आजसू पार्टी। अच्छा, उधर देख के बोलिए थोड़ा।
अब आजसू पार्टी का ये है इसलिए कि देखिए हम लोग, आपको लगता होगा कि बहुत ऐसा कोई को लगता है कि नहीं लोकल है, वहाँ पे लोकलिटी अपना दिखाता है इसलिए वो आजसू को सपोर्ट करता है।
हाँ।
ये चीज़ ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए हम लोग काम के तौर पे हम लोग वोट करते हैं, जो विकास हुआ है, जो काम हुआ है उसके उसको देखते हुए हम लोग वोट करते हैं। और अभी जो बहुत ऐसे लोग हैं जो भटक गए हैं, जो उसको समझाना बहुत मुश्किल हो रहा है।
हम्म हम्म
हम लोग ये चुनावी दौर में भी थोड़ा सा हम लोग इधर उधर भटकना पड़ रहा है, इंसान को समझ नहीं आ रहा है, यहाँ के पब्लिक को समझ नहीं आ रहा है कि आज तक जो हमारे माननीय सांसद गिरिडीह के जो चंद्र प्रकाश चौधरी हैं।
तो चंद्र प्रकाश चौधरी के नाम पर जो है आ, मैडम जीतती हैं क्या?
अब देखिए, क्योंकि मैडम उतना टाइम तो वहाँ पे दे नहीं पाई, विधायक तो बनी, वो कांग्रेस जीत पाई, जीती थी पिछले चुनाव में। उसके बाद कुछ जब उपचुनाव हुआ तो उसमें सुनीता चौधरी जीती, तो पंद्रह महीने का कार्यकाल में वो जो काम किए ना, वो सुनीत वो ममता देवी नहीं कर पाई है उतने साढ़े तीन साल में।
तो उनके साथ भी तो प्रॉब्लम था ना,
क्या प्रॉब्लम क्या था मतलब ऐसा?
संघर्ष था।
अरे ऐसा थोड़ी है कि मतलब फंड जो आता है, फंड तो मिल ही रहा था ना, फंड तो सरकार तरफ से तो आ ही रहा था, वो तो काम कर उसका कार्यकर्ता था ना जी। कार्यकर्ता ऐसा थोड़ी होता कि जब पैसा मिलता है तभी खाली हाथ में लेने के लिए रहता है, उसका काम कर सकता है ना।
हम्म
ठीक है, ममता देवी अपना कहाँ थी नहीं थी वो अलग बात है, लेकिन उसका कार्यकर्ता था कि नहीं था? उसका हस्बैंड है ना जी, अभी प्रचार प्रसार में तो ठीक लगा हुआ उसका हस्बैंड, वो काम करना चाहिए था। कहाँ था तभी? घर में। मतलब पैसा पकड़ने का जिस दिन टाइम आएगा, जिस समय आएगा, उस समय ठीक साला आदमी फॉर्चूनर लेके आएगा, ये लेकर के आएगा। जब आदमी चला पब्लिक जब मुश्किल में रहेगा उसका सहायता कौन करेगा? काहे वोट किया आपको?
हम्म
पब्लिक को देखे, इसलिए यहाँ के रामगढ़ को जनता को देखना चाहिए, समझना चाहिए।
मतलब आजसू पार्टी को आप
और यही आज समझने का दिन है और सोच समझ कर वोट करने का दिन है। ये सब बीस तारीख को जो वोट होगा उसको थोड़ा सा इंसान को इंसान समझे और अपने मत को थोड़ा वहीं पे मतदान करे जहाँ पे जो आपका वोट सुरक्षित रहे, आप सुरक्षित रहे, बस उसको देखते हुए अपना वोट करे।
हम्म हम्म,
बाकी यहाँ से तो आजसू पार्टी ही जीतेगा।
देखिए पब्लिक का मूड है और पब्लिक का मूड जो है मिजाज कहाँ पर क्या कैसे जाता है ये तो देखने वाली बात होगी। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि जो रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र में जिस परिस्थिति और स्थिति को जो हम देख रहे हैं, ये परिस्थिति दर्शाती है कि कहीं ना कहीं आजसू पार्टी यानी केला छाप को जो है यहाँ पर या जनता जो है यहाँ पर वो देखना चाहती है। हालांकि हम आपको बता दें कि यहाँ पर दो महिलाओं का जो है टक्कर है, कांग्रेस के प्रत्याशी ममता देवी और आजसू की प्रत्याशी सुनीता चौधरी के बीच में। तो ये देखने वाली बात हुई कि दोनों प्रत्याशियों के बीच में जो जिस तरह से मुकाबला होने वाला है, ये कितना कड़ा मुकाबला होने वाला है। हालांकि हम बता दें कि ये जो प्रचार प्रसार भी जो है वो जमकर हो रहा है और ये प्रचार प्रसार में ये जो क्षेत्र में जो लोगों का जो रुझान आ रहा है, इससे ये प्रतीत होता है कि कहीं ना कहीं आजसू पार्टी ही यहाँ से कुछ मजबूत दावेदारी पेश कर सकती है। हालांकि कांग्रेस पार्टी की जो प्रत्याशी है ममता देवी भी कम नहीं है, वे भी जो है जन समर्थन और अपार जन समर्थन में जो है वो कहीं ना कहीं कामयाब साबित हो रही है। लेकिन देखने वाली बात है कि 20 नवंबर को जो मतदान होने हैं, उस मतदान में जो है कितने जो प्रतिशत है वोट कांग्रेस पार्टी को जाती है और कितने प्रतिशत आजसू पार्टी को जाती है, ये तो देखने वाली बात होगी। लेकिन 23 नवंबर का जो दिन है वो तय करेगा दशा और दिशा। तो रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र से मैं मोहन कुमार।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।